कभी कभी हम सोचते हैं बुक्स ना होती तो कितना अच्छा होता, हमें पढ़ना ही नहीं पड़ता, ना होमवर्क ना किसी क्वेश्चन आंसर्स याद करने की ज़रूरत। पता नहीं किसने ये बुक्स बना दी। बट कभी सोचा है दुनिया की सबसे पहली बुक कौन सी थी? वो कौन लोग थे जिन्होंने सबसे पहले बुक्स लिखनी शुरू की और कब? Hello everyone, welcome to my channel Learn with Her, and we are starting our new chapter of class 6 history named What Books and Burials Tell Us. So let's start. इस चैप्टर में हम उन लोगों के बारे में पढ़ेंगे जिनकी इन्फॉर्मेशन हमें उनकी बुक्स और उनके बरियल्स से मिलती है। बुक्स मोस्टली संस्कृत लैंग्वेज में मिली है और बरियल्स जहां उनकी डेड बॉडी दफन की गई। सबसे पहले पढ़ेंगे बुक्स के बारे में। इनकी बुक का नाम वेदास है जो चार हैं, बट दुनिया की सबसे पुरानी बुक्स में से एक ऋग्वेद है और बाकी तीन वेदास सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद ये बाद में लिखी गई। तो सबसे ओल्डेस्ट बुक ऋग्वेद है। अब क्योंकि ऋग्वेदा बाकी वेदास से पहले कंपोज की गई तो इसको डिटेल में पढ़ना बनता है। सबसे पहली चीज़, ऋग्वेदा लिखी कब गई? हिस्टोरियंस का मानना है अराउंड साढ़े तीन हज़ार साल पहले ये कंपोज की गई थी। अब इसमें लिखा क्या है? ऋग्वेद में हज़ार से भी ज़्यादा हाइम्स लिखी हुई हैं। हाइम्स जिसे सुक्ता भी कहा गया। ये हाइम्स बहुत सारी गॉड्स और फीमेल गॉडेसेस की तारीफ़ में लिखी गई थी। ये सब ओल्ड या वैदिक संस्कृत में लिखा गया जो आज के संस्कृत से बहुत डिफरेंट है। हाइम्स बहुत सारे गॉड्स की तारीफ़ में लिखे जाते थे, बट इनके तीन गॉड्स बहुत इंपॉर्टेंट थे, अग्नि, इंद्रा एंड सोम। अग्नि फायर के देवता थे, इंद्रा वॉरियर के जिसे योद्धा बोला जाता है, और सोम एक प्लांट था जिसकी कोई ड्रिंक बनती थी, तो उस प्लांट को भी वो अपना गॉड मानते थे। शुरू में ऋग्वेदा कोई बुक की फॉर्म में तो थी नहीं, प्रीस्ट को सब कुछ बाय हार्ट याद होता था और स्टूडेंट्स उनसे सुनकर हाइम्स के एक एक वर्ड और सेंटेंस को याद कर लिया करते थे। हम जो बुक्स पढ़ते हैं वो लिखी हुई और प्रिंटेड होती हैं, बट ऋग्वेद को सुनकर याद किया जाता था। क्योंकि ये कंपोज मतलब बनी तो साढ़े तीन हज़ार साल पहले गई थी, पर इसको लिखा काफ़ी बाद गया था और प्रिंट तो बस 200 साल पहले ही हुई। Next topic is historians Rigveda को स्टडी कैसे करते हैं। ऋग्वेद से कैसे पता चलता है उस टाइम के लोगों के बारे में। ऋग्वेद में जो हाइम्स मिले हैं वो डायलॉग्स के फॉर्म्स में हैं, मतलब जैसे कोई दो लोग आपस में बातें कर रहे हों। ऐसा ही एग्जाम्पल आपकी बुक में दिया हुआ है। ये एक हाइम है जिसमें एक सेज यानी साधु और रिवर्स के बीच में बातचीत हो रही है। सेज का नाम विश्वामित्रा है और रिवर्स स्पेसिफिकली ब्यास और सतलज हैं।
अब हिस्टोरियंस को पता कैसे चलता है कि उस टाइम पर क्या चल रहा था? तो जैसे ये एक हाइम है, इसको पढ़कर हिस्टोरियंस पॉइंट आउट करते हैं कि इस हाइम में रिवर्स की जो बात हुई है तो ज़रूर जिन लोगों ने ये हाइम बनाई है वो इस रिवर के आसपास रहते होंगे। और क्योंकि इसमें हॉर्सेस और काउस की बात की गई है तो उनके लिए ये एनिमल्स बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल रहे होंगे। Next topic is cattle, horses and chariots. Rigveda पढ़कर ऐसा लगता है कि उन लोगों के लिए कैटल, चिल्ड्रन और हॉर्सेस बहुत इंपॉर्टेंट थे। तभी ऋग्वेद में इनके लिए प्रेयर्स दिए हुए हैं। इनका मानना था अगर हम ये प्रेयर्स पढ़ेंगे तो गॉड हमें बहुत सारे जानवर, हॉर्सेस और बेटे देगा। क्यों इंपॉर्टेंट थी ये चीज़ इनके लिए? फर्स्ट, हॉर्सेस से शैरियट्स बनते थे। शैरियट्स क्या होते हैं? रथ जिसमें बैठकर राजा महाराजा बैटल पर जाया करते थे। अब ये बैटल्स क्यों होती थी? वेल्थ के लिए। और वेल्थ इनके हिसाब से चार चीज़ थी। कैटल यानी जानवर, लैंड, लैंड पर कब्ज़ा करके उन पर खेती करने के लिए और जानवरों के लिए। थर्ड, पानी, जैसे नदी और तालाब पर कब्ज़ा करने के लिए। और लास्ट, पीपल, लोगों को स्लेव बनाने के लिए। तो इन चार चीज़ों को वेल्थ माना जाता था जिसकी वजह से बैटल्स हुआ करती थी। बैटल के बाद जो भी वेल्थ हाथ लगती सबको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता था। कुछ वेल्थ किंग अपने पास रखते हैं और कुछ प्रीस्ट को दे देते हैं और बाकी अपनी जनता में बांट देते हैं। और कुछ वेल्थ यजनास के लिए यूज़ की जाती थी। यज्ञ करते वक्त ये लोग गॉड को खुश करने के लिए घी, ग्रेन्स और कभी-कभी जानवरों की बलि देते थे, तो कुछ वेल्थ वहाँ यूज़ होती थी। अब उस टाइम पर वॉर्स ऐसी होती थी कि पता चला वॉर पर आना है तो लोग इकट्ठे हुए और चले जाते थे। कोई अलग से रेगुलर आर्मी नहीं थी जैसे राजाओं की होती है। पर हाँ, ऐसी असेंबलीज ज़रूर होती थी जहाँ लोग डिस्कशन करने के लिए मिलते थे और सबसे काबिल और बहादुर आदमी को अपना लीडर बनाते थे। Next topic is words to describe people. लोगों को डिस्क्राइब करने के बहुत से तरीके होते हैं जो उनके काम, लैंग्वेज, जगह और कम्युनिटी पर डिपेंड कर सकता है। वैदिक पीरियड में दो ग्रुप ऐसे थे जो काम के बेसिस पर जाने जाते थे। पहले थे प्रीस्ट, जिनको ब्राह्मण भी कहा जाता था। इनका काम होता था रिचुअल्स करवाना, यज्ञ करवाना, वही जो पंडित करते हैं। दूसरा ग्रुप था राजाज का, लेकिन ये ऐसे राजा थे जिनके ना महल, ना कोई कैपिटल, ना कोई आर्मी और ना ही कोई लोग इन्हें टैक्स देते थे, बस नाम के राजा थे। लोगों को या पूरी कम्युनिटी को डिस्क्राइब करने के लिए दो वर्ड यूज़ होते थे, जन और विश। वापस आते हैं अपनी ऋग्वेद पर। ऋग्वेद में जो हाइम्स हैं उसको कंपोज करने वाले लोग अपने आप को आर्यास कहते थे।
और आर्याज अपने दुश्मनों को दासास बुलाते थे। ना तो ये दासास संस्कृत बोलते थे और ना ही यज्ञ करते थे। इनकी अपनी अलग ही लैंग्वेज थी और बाद में यही दासास स्लेव्स बन गए, जिन्हें वॉर में जीता जाता था और फिर इनसे हर वो काम करवाया जाता था जो उनके मालिक चाहते थे। ये एक प्रॉपर्टी बनकर रह गए। ये कहानी थी ऋग्वेद की, जो one of the oldest book मानी जाती है। बरियल से हमें लोगों के बारे में क्या पता चलता है, पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.